विकी कोशल और कच्रीना कैफ ने अपने वेडिंग रिसेप्शन की डेट की फाइनल क्या 20th December को मुंबाई में होगी विकी कोशल कच्रीना कैफ की रिसेप्शन पाटी क्या अपने दोस्तों को आलरेड़ी विकी कौशल और कैफ ने 20th डेट ब्लग करने के लिए कह दिया है ओमिख्रोन की शैडो के बीच विकी कौशल और कैफ की वेडिंग रिसेप्शन अपडेट विकी कॉशल और कच्रीना कैफ की वडिंग रिसेप्शन को लेकर फाइनली एक बड़ी अपडेट आच चिकी है रिपोर्ट्स के मताबिक विकी कॉशल और कच्रीना कैफ अपने वोग को रिज्यूम करने से पहले रिसेप्शन पाटी को कम्प्लीट कर लेना चाहते हैं ऐसे में उन्होंने 20 दिसेंबल की डेट को फाइनलाइज किया है रिपोर्ट्डली विकी कॉशल और कच्रीना कैफ ने अपने करीबी दोस्तों को एडवांस में ही 20 दिसेंबल की डेट ब्लॉक करने के लिए कह दिया है अपनी पैमिली के साथ सेलेब्रेट कर दी है अईसे में वो चाहते थीं के उनकी रिसेप्शन पाटी क्रिस्मस से पहले हो जाए और इस बार विकी कॉशल के साथ से कैच्रीना कैफ का ख्रिस्मस और भी स्पेशल बन जाएगा वही रिपोर्ट्स में ये भी कहा गया है कि कट्रीना कैफ और विकी कौशल ओमिक्रॉन के खत्रे को देखते हुए बीएंसी की गाइडलाइन्स के हिसाब से ही ये पार्टी थ्रो करेंगे और वो मेक्शॉर करेंगे कि जो भी उनकी पार्टी में शामिल होने आए वो अपने आर्टी पीसी आर्टेस्ट करवा कर ही पहुँचे ऐसे में हो सकता है कट्रीना कैफ विकी कौशल के अफिशल इन्वाइट में हो आर्टी पीसी आर्टेस्ट का जिक्र एक रिपोर्ट में विकी कौशल काट्रीना कैफ के रिसेप्शन में शामिल होने वाले सिलेब गेस्ट्स को लेकर कहा जा रहा है कि कच्रीना कैफ और विकी कौशल ने अपनी शादी की डेट तक किसी भी तरहा का ओफिशल कॉन्फिमेशन नहीं दिया था ऐसे में क्या वेडिंग रिसेप्शन को लेकर भी ये दोनों स्टार्स इसी रूल को फॉलो करेंगे ये देखना इंट्रेस्टिंग होगा विकी कौशल के वेडिंग रिसेप्शन में ज्यादा सिलेब्स के शामिल होने को लेकर क्वेश्चन माग भी है क्योंकि करीना कपूर खान और अमरिता अरोरा के पैंडेमिक रिलेट़ वाइरस से पॉजिटिव हो जाने के बाद सिलेब्स को सोशल मीडिया पर जम कर पाटीज करने को लेकर स्लैम किया गया है अब देखना होगा ओमिक्रॉन की शाड़ो के बीच कच्रीना कैफ विकी कॉशल किस तहां अपने वेडिंग रिसेप्शन को बिना किसी होडल के पूरा करते हैं